एक या एक से अधिक समान अर्थ वाले शब्दों को pryayvachi shabd या समानार्थी शब्द कहते हैं। और आज हम इस वीडियो के अंदर किनारा का pryayvachi shabd या समानार्थी शब्द के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि किनारा के pryayvachi shabd या समानार्थी शब्द क्या होते हैं। दोस्तों, किनारा के pryayvachi shabd या समानार्थी शब्द होते हैं पुलीन, तीर, तट, कुल, कगार, रोग, प्रतीर, पार, उपकंठ, करार, गो आदि सभी किनारा के pryayvachi shabd या समानार्थी शब्द होते हैं। एक बार फिर से हम इन्हें रिपीट कर लेते हैं। तो किनारा के pryayvachi shabd होते हैं पुलीन, तीर, तट, कुल, कगार, रोग, प्रतीर, पार, उपकंठ, करार, गो आदि सभी किनारा के pryayvachi shabd हैं। इसके अलावा साथ ही हम किनारा के बेस्ट पांच रोचक तथ्य भी जान लेते हैं। तो किनारा के बेस्ट पांच रोचक तथ्य होते हैं। पहला रोचक तथ्य, क्या आपको मालूम है कि भारत की गंगा नदी के किनारे पर कानपुर शहर स्थित है, जो कि सबसे बड़ा शहर है। दूसरा रोचक तथ्य, क्या आपको मालूम है कि गंगा, सरस्वती और यमुना इन तीन नदियों के किनारे पर इलाहाबाद शहर स्थित है। तीसरा रोचक तथ्य, क्या आपको मालूम है कि आगरा नामक शहर यमुना नदी के किनारे पर बसा हुआ है। चौथा रोचक तथ्य, क्या आपको मालूम है कि गंगा नदी के किनारे एक और शहर बसा हुआ है जिसे बद्रीनाथ के नाम से जानते हैं। पांचवा रोचक तथ्य, महाराष्ट्र का कारण शहर कृष्णा और कोयना दोनों नदियों के किनारे पर बसा हुआ है। एक बार फिर से हम किनारा के pryayvachi शब्दों या समानार्थी शब्दों के बारे में जान लेते हैं। तो किनारा के pryayvachi shabd हैं पुलीन, तीर, तट, कुल, कगार, रोग, प्रतीर, पार, उपकंठ, करार, गो आदि सभी किनारा के pryayvachi shabd हैं। दोस्तों, इस तरह से हमने इस वीडियो के अंदर किनारा का pryayvachi shabd या किनारा का समानार्थी शब्द के बारे में जान लिया है। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है जो इस pryayvachi shabd से जुड़ा हुआ है तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपको निश्चित रूप से उत्तर मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप pryayvachi शब्दों के बारे में और अधिक जानना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके।
और आप विभिन्न तरह के पर्यायवाची शब्दों या समानार्थी शब्दों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।